हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग साइंस का चैप्टर थ्री आगे कंटिन्यू करेंगे। आज जो टॉपिक हमें पढ़ना है वो है VARIETY IN FABRICS। कपड़ों में जो वैरायटी है उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। You must have gone to a cloth shop with your parents to buy dress material for your clothing. आप अपने माता-पिता के साथ किसी कपड़े की दुकान पर जरूर गए होंगे अपने लिए ड्रेस मटेरियल खरीदने के लिए। You must have observed that there is a large variety of dress materials available. आपने देखा कि वहां पर बहुत ड्रेस मटेरियल की बहुत बड़ी वैरायटी वहां पर पड़ी हुई है। Some dress materials are made of from cotton, some from wool and some from silk. वहां पर कुछ ड्रेस मटेरियल्स ऐसे हैं जो कि कॉटन के बने हैं, कपास के, सम फ्रॉम वूल कुछ ऊन के बने हैं, एंड सम फ्रॉम सिल्क कुछ रेशम के बने हैं। Then there are dress materials made from synthetic materials like rayon, nylon, terylene, polyester, etcetera. और वहां पर कुछ ऐसे भी ड्रेस मटेरियल्स हैं जो कि सिंथेटिक मटेरियल से बने हुए हैं। सिंथेटिक मटेरियल मानव निर्मित मटेरियल से, नेचुरल नहीं है। जैसे ऊपर हमने चर्चा की कॉटन, कपास, वो नेचुरल है। वूल वो भी नेचुरल है। भेड़ बकरियों के जो बाल होते हैं उनसे बनाया जाता है वूल, तो वो नेचुरल हो गया। कॉटन की खेती होती है कपास के, वो नेचुरल हो गया। जूट, पटसन, पटुआ जिसको बोला जाता है, उसकी खेती होती है, वो नेचुरल हो गया, प्लांट से आया। रेशम, सहतूत के पेड़ पर रेशम के कीड़े पाले जाते हैं और रेशम के कीड़ों से रेशम प्राप्त होता है, ये रेशा प्राप्त होता है, वो भी नेचुरल हो गया, प्राकृतिक हो गया। लेकिन जो सिंथेटिक है वो कृत्रिम है, मानव निर्मित है। मानव ने उनको केमिकल रिएक्शन करवा करवा के, तरह तरह के चीजों के बीच में केमिकल रिएक्शन करवा करके तब उनको तैयार किया है, तो वो कृत्रिम है, आर्टिफिशियल है, सिंथेटिक है। तो ऐसे सिंथेटिक मटेरियल्स में मिलेंगे जैसे कि रेयॉन है, नाइलॉन है, टेरिलीन है, पॉलिएस्टर है, etcetera. All these materials are called fabrics. इन सभी मटेरियल्स को हम FABRICS कहते हैं। चैप्टर का नाम था FIBRE TO FABRIC, और शुरू में मैंने बताया था FIBRE का अर्थ है रेशा और FABRIC का अर्थ होता है कपड़ा। और फिर जब उस कपड़े को काट कर और सिल करके पहनने लायक बना दिया जाता है तो हमारा क्लोथ हो गया, चाहे फिर यूनिफॉर्म हो गया या फिर ड्रेस हो गया वो।
तो इन सभी को हम क्या कहते हैं? FABRIC. यहां पर एक क्लॉथ शॉप है, आप देख सकते हैं क्लॉथ शॉप, कैसे सारी वैरायटीज इस शॉप में, इस कपड़े की दुकान में पड़ी हुई है। ग्राहक यहाँ खड़े हैं और दुकानदार उनको सामान बेच रहा है, यानी कि वो कपड़ा बेच रहा है। So we can define fabric as, तो इस तरीके से हम लोग FABRIC की क्या परिभाषा दे सकते हैं, क्या डेफिनेशन दे सकते हैं। A continuous piece of cloth generally used as a dress material is called fabric. Fabric क्या हो गया? Continuous piece of cloth, लगातार कपड़े का एक टुकड़ा, generally used as a dress material, जिसके एक ड्रेस मटेरियल के रूप में, यानी कि ड्रेस बनाने के लिए कच्चे माल के रूप में जिसका प्रयोग किया जाता है, is called fabric, उसी को FABRIC कहते हैं। नेक्स्ट है FIBRE। FABRIC से हम कहां पहुंच गए जी? FIBRE पर। In order to answer the above questions, let us perform the following activity. ऊपर कुछ क्वेश्चंस पूछे गए तो एक्टिविटीज को मैंने छोड़ दिया, आप उन एक्टिविटीज को खुद पढ़ें, समझें और उनमें से जो क्वेश्चन अराइज हो रहे हैं उनका आप आंसर करें। तो यहाँ पर क्या कि उनमें जो क्वेश्चन अराइज हो रहे हैं तो उनका आंसर देने के लिए यहाँ पर एक और एक्टिविटी इन्होंने दे दिया। ये एक्टिविटी भी मैं अब आपके लिए छोड़ रहा हूँ, आप इसको पढ़ें, समझें और क्वेश्चन अराइज करके उनका आंसरिंग करें। हम आगे कंटिन्यू करते हैं। You will notice the yarn splits into thin strands और filaments. These thin strands और filaments are called fibres. In activities में बताया गया कि आप एक धागा ले लीजिए, कोई भी एक धागा ले लीजिए, और जब आप धागे को ऐसे करके नोचेंगे ऐसे, तो देखेंगे जैसे कि यहाँ पर, अ, फिगर डायग्राम बनाया गया है। यहाँ पर देखिए कैसे ये एक थ्रेड लेकर के, एक धागा लेकर के इसको नोचा जा रहा है यहाँ पर। तो ये नोचने के बाद ये देख रहे हैं, ये पूरा धागा पहले ऐसे था और इसको नोचने के बाद ये, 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 ये पतले पतले जो रेशे दिखाई दे रहे हैं, स्टैंड्स दिखाई दे रहे हैं, इन्हीं को कहते हैं FIBRE, रेशा। So we can define fibre as, तो इस तरीके से हम FIBRE की परिभाषा क्या दे सकते हैं? It is a long narrow thin tube like structure found in plants and the animals.
इट इज अ लॉन्ग, एक लंबा, नैरो पतला, थिन पतला, थिन ट्यूब, ट्यूब जैसा, ट्यूब लाइक यानी कि ट्यूब जैसा स्ट्रक्चर होता है। फाउंड इन प्लांट्स, पौधों में पाया जाता है, एंड द एनिमल्स, जानवरों में पाया जाता है। यानी कि FIBRE क्या हो गया, एक लंबा पतला पतले ट्यूब के जैसा स्ट्रक्चर वाला कोई चीज है जो कि पेड़ पौधों में या फिर जानवरों में पाया जाता है। उसी लंबे पतले ट्यूब जैसे स्ट्रक्चर को हम लोग FIBRE कहते हैं। दस समअप, अभी तक जो पढ़ा हमने उसको समअप करें, समराइज करें तो हम क्या रिजल्ट पहुंच रहे हैं जी। Fabrics are made from the yarns, fabric जो होते हैं यार्न्स से बनाए जाते हैं, धागों से बनाए जाते हैं। Yarns are made from the fibres, और जो यार्न्स होते हैं वो FIBRE से बनाए जाते हैं। यानी कि FIBRES रेशे से बनाया जाता है, यार्न धागा, और उस यार्न से बनाया जाता है FABRIC यानी कि कपड़ा। KINDS of fibres, fibres के प्रकार। The fibres can be classified as natural fibres and synthetic fibres और artificial fibres. FIBRE को दो टाइप में हम लोग बांट सकते हैं, natural FIBRE, दूसरा सिंथेटिक FIBRE और artificial FIBRE. जैसा नाम है natural FIBRE, प्राकृतिक रेशा, यानी कि यह प्रकृति में पाया जाता है, प्रकृति की मदद से इसको प्राप्त किया जाता है, पेड़ पौधों से प्राप्त किया जाता है, जानवरों से प्राप्त किया जाता है। पेड़ पौधों में जैसे कि कपास की खेती होती है, कपास एक पौधा होता है, जूट की खेती होती है, एक पौधा होता है, वहां से प्राप्त किया जाता है। या फिर शहतूत के पेड़ पर जो रेशम के कीड़े होते हैं उन कीड़ों से रेशा जो प्राप्त किया जाता है वो भी प्राकृतिक ही हो गया। तो इनको कॉटन हो गया, जूट हो गया, सिल्क हो गया, इनके जो रेशे प्राप्त होते हैं, FIBRE जो प्राप्त होते हैं natural fibres हो गए। यहां पर दूसरा जो जिस नाम बताया synthetic fibres और artificial fibres. आर्टिफिशियल मतलब कृत्रिम, ये मानव के द्वारा, इंसान के द्वारा बनाया गया FIBRE है, तो जाहिर सी बात है इसमें केमिकल रिएक्शन करवा करके केमिकली इस FIBRE को तैयार किया जाता है। Natural fibres, the natural fibres can be further classified as plant fibres and animal fibres. हम natural fibres को फिर से दो भाग में बांट सकते हैं, दो प्रकार में बांट सकते हैं, plant fibres and animal fibres. ऊपर जैसे मैंने बताया था पेड़ पौधों से, जानवरों से प्राप्त होते हैं, तो जो FIBRE हमको पेड़ पौधों से मिलेंगे उनको plant fibres बोलेंगे, जैसे कि कॉटन हो गया, जूट हो गया। और जो FIBRE हमको एनिमल्स से मिलेंगे उनको हम लोग एनिमल FIBRE कहेंगे, जैसे कि सिल्क हो गया, वूल हो गया, ऊन भेड़ से प्राप्त होता है ना, भेड़ बकरियों के बाल से।
Plant fibres, the fibres which are found on some part और parts of a plant are called plant fibres. Plant fibres वो होते हैं जो कुछ पौधों के हिस्सों में या पौधों में पाए जाते हैं, उनको plant fibres कहते हैं। यहाँ पर plant fibres के एग्जाम्पल्स आपको दिए गए हैं, इनको ध्यान से देख सकते हैं। ये है कॉटन, है ना, ये में क्या दिया है, cotton seed surrounded by cotton fibres. Cotton के सीड हैं, चारों तरफ से कॉटन के फाइबर्स हैं, ये कपास। और ये बी में दिखाया गया cotton coconut fruit showing fibres. ये कोकोनट नारियल के फल है, नारियल, उनसे रेशा प्राप्त होता है, उसका जो छिलका निकलता है नारियल का, नारियल का अंदर का तो आप हिस्सा निकाल करके खा जाते हैं, उससे अंदर से पानी निकलता पी जाते हैं, लेकिन जो छिलका नोच कर फेंक देते हैं वो छिलका भी एक FIBRE है और उस छिलके की मदद से रस्सी तैयार होती है, चटाई तैयार होती है और भी कई तरह की चीजें तैयार की जाती हैं। तो वो कोकोनट का FIBRE हो गया। बनाना लीफ, सी में आप देख रहे हैं बनाना लीफ, केले का पत्ता, इसमें से भी FIBRE निकलता है, रेशा निकलता है और इससे भी कपड़े तैयार किए जाते हैं। अब इससे बने हुए कपड़े अगर आपको देखने हैं तो आपको खादी भंडार में जाना पड़ेगा और उनको कहिए कि केले से जो FIBRE निकलता है जरा उसका वाला कपड़ा दिखाइए तो कैसा होता है, वो आपको दिखा देंगे। नेक्स्ट है जूट प्लांट, पटुआ, पटसन जिसको बोलते हैं, ये पौधा है। आप में से कईयों के यहाँ खेती होती होगी, आपने करीब से इसको देखा होगा। और जूट के पटुआ की रस्सी आपने देखी होगी, मवेशी अगर पाल रखे होंगे तो उसका रस्सी इस्तेमाल होता होगा। बोरा चट्टी जो इस्तेमाल होता है आपके यहाँ पर वो भी जूट का होता है। हालांकि आजकल प्लास्टिक का भी आ गया, पर जूट का भी जरूर होगा। देन है cotton has fibres on its seed. Cotton में जो FIBRE होता है, रेशा होता है, उसके सीड के चारों तरफ होता है, बीज के चारों तरफ होता है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये बीज के चारों तरफ से ये है। उसी तरह से इसको थोड़ा सा बड़ा करके अगर आपको दिखाने की कोशिश करूं तो आप देख सकते हैं, मैं जूम कर रहा हूं। हम्म, ये देखिए, अब आपको स्पष्ट दिखाई दे रहा होगा आपके स्क्रीन पर कि कैसे बीज है बीच में और बीज के चारों तरफ से ये व्हाइट कलर के सफेद सफेद रंग के ये रेशे लगे हुए हैं। तो cotton has fibres on its seed. Cotton में जो FIBRE होता है वो उनकी सीड पर होता है। कॉटन में जो FIBRE होता है वो कहाँ होता है? उनके सीड पर होता है। देन है coconut has fibres on its fruit. और कोकोनट में FIBRE कहाँ होता है? उसके फ्रूट के ऊपर, फल के ऊपर, फल के चारों तरफ से छिलका होता है।
Then a banana tree has fibres on its leaves. और बनाना के जो प्लांट के के जो पौधे तो उनके पत्तों के ऊपर ये उनका फाइबर, उनका रेशा होता है। Here it is useful to know that almost all plant leaves have fibres. यहाँ पर ये आपके लिए बहुत ही जानना उपयोगी हो गया कि लगभग सभी पौधों के पत्तों में फाइबर्स होते हैं, रेशे होते हैं। Flax and jute have fibres on their stem. और जो फ्लैक्स होता है, जूट होता है, उनका फाइबर उनके स्टेम में होता है, तने में होता है। इसके बाद बारी आ गई animal fibres के। The fibres which are found on the skin of animals और the cocoons of beetles are called animal fibres. वो फाइबर्स जो जानवरों की स्किन पर होते हैं या फिर जैसे को बीटल्स के कोकून्स में होते हैं, उनको कहते हैं हम लोग animal fibres. यहाँ पर एनिमल के लिए भी ये पिक्चर्स आपके बुक में है। शीप है ये, भेड़, इसके बाल होते हैं बड़े बड़े, इसके बाल से ही रेशा निकाला जाता है, फाइबर निकाला जाता है, जिसको वूल यानी कि ऊन कहते हैं। और ये जो है, ये है वो कोकून ऑफ सिल्क वर्म, रेशम के कीड़े का कोकून है, और ये रेशा तैयार करता है, फाइबर तैयार करता है, जिसको कि हम लोग सिल्क यानी कि रेशम कहते हैं। Then most of the wool is obtained from the fleece of the sheep. ज़्यादातर जो ऊन होता है वो भेड़ों के फ्लीस से पाया जाता है। However, some amount of wool is obtained from the hair of goat, camel, Angora rabbit and yak. सबसे ज़्यादा ऊन तो आपको शीप के फ्लीस से ही मिलेगा, लेकिन कुछ हद तक जो ऊन है, वूल है, वो आपको बकरियों के बाल से, ऊंट के बाल से, अंगोरा रैबिट के बाल से और याक के बाल से भी मिलता है। Silk is obtained from the cocoon. The pupa of a silkworm spins around it. रेशम का जो कीड़ा होता है सिल्क वर्म, वो अपने चारों तरफ एक फाइबर का रेशा का घेरा बनाता है, है ना, उसी से सिल्क मिलता है। Then है synthetic fibres और artificial fibres, जो कि मैन बनाता है, इंसान बनाता है chemically. The fibres obtained from the substances which are not obtained from plant or animal sources are called synthetic fibres और artificial fibres. वो फाइबर्स जो ऐसी चीजों से प्राप्त की जाती हैं जो चीजें पेड़ पौधे या जानवरों से नहीं मिलती।
उन्हें ही सिंथेटिक FIBRE या artificial FIBRE कहते हैं। Synthetic fibres are obtained from petroleum products by complex chemical processes. Synthetic fibres को पेट्रोलियम प्रोडक्ट से निकाला जाता है, वो भी केमिकल प्रोसेसेस करके, और वो केमिकल प्रोसेसेस बड़े कॉम्प्लेक्स होते हैं, बड़े जटिल होते हैं जी। They are more durable than natural fibres but do not absorb water. ये जो सिंथेटिक FIBRES, artificial FIBRES हैं, इनके पास एक तो खासियत है कि बहुत ज्यादा ड्यूरेबल होते हैं, natural fibres की तुलना में ज्यादा ड्यूरेबल होते हैं, ज्यादा टिकाऊ होते हैं, ज्यादा मजबूत होते हैं, but do not absorb water, water absorb नहीं करते। यानी कि अब गर्मियों में हमको अगर पसीना आया तो पसीना ये नहीं सोख पाएंगे। The fabrics made from them are very uncomfortable in hot and humid climate. अगर क्लाइमेट हॉट है, गर्म है, ह्यूमिड है, यानी कि मॉइस्चर में नमी बहुत, जो एयर है उसमें मॉइस्चर बहुत अधिक है, नमी बहुत अधिक है, ऐसे हालत में हमें बहुत अनकंफर्टेबल होता है, बहुत अनईजी फील देता है यह। Nylon, terylene, polyester etcetera are the examples of artificial fibres. Artificial fibres के एग्जाम्पल्स हो गए nylon, terylene, polyester etcetera etcetera. तो आज की क्लास हम लोग यहाँ पर टर्मिनेट करेंगे। अगले क्लास में अब हम लोग इन जो भी फाइबर्स हमने पढ़े इनके बारे में वन बाय वन डिटेल पढ़ेंगे हम लोग। कॉटन के बारे में डिटेल, जूट के बारे में डिटेल, सिल्क के बारे में डिटेल, इन सभी के बारे में, चाहे वो natural fibres artificial fibres हैं, वन बाय वन करके सभी के बारे में डिटेल स्टडी हम लोग करेंगे। Thank you.